हेलो साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। साथियों, आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Boost classes में। साथियों, आज हम एक नया चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है speed time and distance, यानी कि चाल, समय और दूरी। साथियों, इससे पहले हम एक चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं पाइप एंड टंकी, और आज से हम शुरू करेंगे speed time and distance. अगर हम बात करें speed time and distance की तो साथियों बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और इसके रिगार्डिंग सारे कॉन्सेप्ट, इसके basic concept क्या होते हैं, रेशियो मेथड क्या होती है, इसकी tricks क्या होती हैं, सारी चीज़ें हम आने वाली क्लासेस के अंदर और आज हम सीखेंगे। लेकिन साथियों, जो आज की क्लास है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आज की क्लास में आपको जितने इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट होते हैं, यानी कि चाल, समय, दूरी होता क्या है, इसी कहाँ से निकल के आता है और इससे रिलेटेड इनके बीच का रिलेशन क्या होता है, अगर रिलेटिव Speed की बात करें तो क्या होती है, इसमें जो कॉन्सेप्ट लगते हैं वो क्या होते हैं, वो सारी चीज़ें हम आज की क्लास में सीखेंगे और कुछ क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे। और इसके बाद आगे आने वाली क्लासेस के अंदर भी हम धीरे धीरे इसके लेवल को बढ़ाते चलेंगे और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। लेकिन साथियों, उससे पहले अगर हम बात करें तो देखिए, speed time and distance से अगर आप अच्छे से समझ लेते हैं, यानी कि इस चैप्टर को आप अच्छे से समझते हैं, तो इससे रिलेटेड ही आपके दो चैप्टर और आप पढ़ेंगे, रेलगाड़ी पर संबंधित प्रश्न और नाव एंड धारा से संबंधित प्रश्न। ये प्रश्न के अंदर भी आपसे यही चीज़ें पूछी जाती हैं speed time and distance के बारे में, और वो चैप्टर भी आपके इसी कॉन्सेप्ट के आधार पर बनते हैं। तो सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आप इस चैप्टर को बेहद अच्छे ढंग से समझिए और हमारा प्रयास रहेगा कि जितने भी रिलेटेड कॉन्सेप्ट बनते हैं आपको बिल्कुल basic लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक के जितने भी क्वेश्चंस होते हैं या जितने भी कॉन्सेप्ट हैं वो सारी चीज़ें आपको बेहद अच्छे ढंग से एक्सप्लेन की जाएँ। तो चलिए साथियों, क्लास को शुरू करने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए साथियों, बात करते हैं आज की क्लास की। तो आज की क्लास के अंदर हम सीखेंगे speed time and distance. तो सबसे पहली चीज़ हम सीखेंगे कि speed time and distance होता क्या है और ये कहाँ से निकल के आता है। देखिए, आपने फिजिक्स के अंदर एक चीज़ पढ़ी होगी, मोशन। फिजिक्स में आप एक चीज़ पढ़ते हैं मोशन, जिसको हिंदी में कहते हैं गति। देखिए मोशन क्या होता है, अगर हम मोशन की बात करें तो देखिए, अगर मान लीजिए यहाँ पर पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट ए है और पॉइंट बी है, इसके बीच की दूरी अगर पाँच किलोमीटर है, आप मान लीजिए इसके बीच की दूरी क्या है, पाँच किलोमीटर है। देखिए मोशन क्या होता है, मोशन का अर्थ होता है किसी भी वस्तु का हिलना या फिर हरकत करना या एक जगह से दूसरी जगह तक जाना। जैसे कि कोई भी कार या फिर कोई भी व्यक्ति मान लीजिए अगर पॉइंट ए पर है और कुछ समय के बाद वो पॉइंट बी पर पहुंच जाता है, तो इसका अर्थ हुआ कि उस व्यक्ति ने क्या किया, मोशन किया, यानी कि गति की।
तो मोशन का अर्थ क्या होता है कि मान लीजिए अभी यहाँ पर कोई व्यक्ति जैसे राम था तो अभी वो पॉइंट ए पर था और कुछ समय के बाद वो पॉइंट बी पर चला गया। यानी कि कहने का अर्थ है कि राम जो है ना, वो राम के चारों तरफ का जो एरिया है वो समय के साथ क्या हो रहा है, बदल रहा है। यानी कि यहाँ पर राम के चारों तरफ का जो एरिया था, निकाय था, वो कुछ और था और यहाँ पर क्या था, और था। यानी कि कह सकते हैं कि मोशन क्या होता है, मोशन का अर्थ होता है कि किसी भी वस्तु यानी किसी दिए गए समयांतराल में, किसी दिए गए समयांतराल में वस्तु के सापेक्ष किसी निकाय की स्थिति में होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं, मोशन कहते हैं। यानी कि यहाँ पर अगर राम था तो यहाँ पर उसने कुछ समय के बाद अगर पॉइंट बी पर पहुंच गया तो उसकी स्थिति में क्या हो गया, परिवर्तन हो गया। तो देखिए ये तो होता है मोशन, यानी कि मोशन क्या होता है। अब आपका जो तीन चीज़ें हैं, speed, distance एंड time, ये तीनों चीज़ें कहाँ से निकल के आती हैं, आपकी मोशन से निकल के आती हैं। अगर हम बात करें Speed की यानी कि चाल, और अगर हम बात करें distance की, distance को हिंदी में कहते हैं दूरी, दूरी, और अगर बात करें time की यानी कि समय, time यानी कि समय, ठीक है। अब देखिए सबसे पहली चीज़ आपको पता है कि अगर मान लीजिए पॉइंट ए से यानी कि राम अगर पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाता है या फिर आपके अपने घर से स्कूल तक जाते हैं, तो सिंपल सी बात है जब राम ए से बी तक जाएगा तो इस मार्ग की जो लंबाई है यानी कि जिस रास्ते से वो जाएगा उस रास्ते की जो लंबाई है वो तय करेगा ना। तो कहने का अर्थ है कि राम जो है वो मोशन करते समय, गति करते समय जो उसने दूरी लंबाई जो तय की है यानी कि मार्ग की जो लंबाई तय की है, जब पॉइंट ए से पॉइंट बी तक राम या फिर कोई भी कार जब पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाएगी तो उसने इसके बीच की जो लंबाई है उसको तय किया, तो ए और बी के बीच की लंबाई ही क्या कहलाती है, दूरी कहलाती है। यानी कि राम अगर ए से बी तक गया तो उसने कितनी दूरी तय की, पाँच किलोमीटर की दूरी तय की। तो दूरी क्या कहलाती है आपकी, दूरी होती है मतलब जो मार्ग की लंबाई होती है वो क्या कहलाती है, दूरी कहलाती है, ठीक है। अगर हम बात करें time की यानी कि समय की, तो अगर time की बात करें तो देखिए जब ए से बी तक राम जाएगा तो सिंपल सी बात है कि उसको पाँच किलोमीटर चलने में कुछ ना कुछ तो time लगेगा, दस, दस मिनट पाँच मिनट जो भी उसको लगेगा, यानी कि ए से बी तक जाने में उसको जो time लगेगा वही आपका यानी कि जो समय लगेगा वो क्या होगा आपका time यानी कि समय कहलाएगा। मोशन के अंदर समय भी यूज होता है। अगर हम बात करें Speed की तो कहने का अर्थ है कि जैसे जनरली हम लोग कहते हैं कि गाड़ी 40 की Speed से चला रहे हैं, 50 की Speed से चला रहे हैं, तो इसका अर्थ क्या होता है, अगर हम बात करें 40 किलोमीटर प्रति घंटा की, तो ये क्या आपकी चाल यानी कि 40 किलोमीटर प्रति घंटा का अर्थ है कि 40 किलोमीटर जो है वो हम कितने घंटे में दूरी कवर कर रहे हैं, 40 किलोमीटर हम एक घंटे में दूरी कवर कर रहे हैं, यानी कि एक घंटे में। यानी कि अगर चाल की डेफिनेशन को पढ़ें यानी कि चाल की अगर परिभाषा बोलें तो इकाई समय में तय की गई दूरी क्या कहलाती है, आपकी चाल कहलाती है।
अगर हम बात करें कि 40 मीटर प्रति सेकंड, 40 मीटर प्रति सेकंड की अगर बात करें तो कह सकते हैं कि 40 मीटर दूरी जो है वो क्या कर रहे हैं, एक सेकंड में तय कर रहे हैं। 40 मीटर की दूरी एक सेकंड में तय कर रहे हैं। और अगर हम बात करें कि कोई व्यक्ति 400 मीटर की दूरी एक मिनट में तय कर रहा है, 400 मिनट की दूरी किसमें तय कर रहा है, एक मिनट में तय कर रहा है, तो कह सकते हैं कि 400 मीटर प्रति मिनट, 400 मीटर प्रति मिनट भी कह सकते हैं। यानी कि कहने का अर्थ है कि इकाई समय में जो तय की गई दूरी होती है वो क्या कहलाती है, उस वस्तु यानी कि किसी भी चीज़ की, जैसे मान लीजिए कार है, अगर वो 40 किलोमीटर दूरी एक घंटे में तय करती है तो उसकी चाल क्या हो जाएगी, 40 किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये हो गया आपका speed, time and distance, यानी कि तीनों चीज़ें होती क्या है और ये कहाँ से निकल के आती हैं। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे इसके रिलेशन की, यानी कि Speed, time और distance के बीच में क्या रिलेशन होता है। देखिए अगर हम बात करें इसके रिलेशन की तो आपको पता, देखिए सबसे पहली चीज़ चाल को हम निकालते कैसे हैं। देखिए अगर हम बात करें तो आपने सिंपल फार्मूला पढ़ा होगा, चाल इज इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटे समय। चाल इज इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटे समय। अब देखिए चाल कैसे निकालते हैं, जैसे मान लीजिए किसी भी व्यक्ति ने 100 किलोमीटर दूरी तय की, किसी भी व्यक्ति ने 100 किलोमीटर दूरी तय की और उसको इस दूरी को तय करने में कितना समय लगा, 2 घंटे का समय लगा। कितना समय लगा, 2 घंटे का समय लगा। यानी कि किसी व्यक्ति ने 100 किलोमीटर दूरी को अगर 2 घंटे में तय किया तो उसकी चाल क्या हो जाएगी, चाल इज इक्वल टू हो जाएगा आपका दूरी बटे समय, यानी कि 100 बटे दो। तो कितनी चाल हो जाएगी उसकी, 50 किलोमीटर प्रति घंटे की क्या हो जाएगी, उसकी चाल हो जाएगी। तो कहने का अर्थ है कि पहला रिलेशन आप यहाँ से निकाल पाएंगे क्या होता है, चाल इज इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटे समय। यानी एक आप फार्मूला यहाँ से निकाल पाएंगे, चाल इज इक्वल टू दूरी बटे समय। यानी कि अगर आपको दूरी दे रखी है और समय दे रखा है तब आप क्या निकाल सकते हैं, चाल निकाल सकते हैं। दूसरा अगर हम बात करें, यहाँ से हम दो और फार्मूले बना सकते हैं। अगर मुझे समय काउंट करना हो तब मैं क्या करूँगा, समय को ऊपर ले जाऊँगा और चाल को नीचे ले जाऊँगा। यानी कि समय की अगर हम बात करें तो समय इज इक्वल टू हो जाएगा आपका दूरी बटे चाल। समय इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, दूरी बटे चाल। अगर तीसरा हम बात करें कि हमको अगर मान लीजिए दूरी निकालनी है तो हम क्या करेंगे, समय को चाल से मल्टीप्लाई कर देंगे। यानी कि अगर हमको दूरी निकालनी है तो दूरी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, चाल गुणा समय। दूरी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, चाल गुणा समय। यानी कि हम यहाँ से तीन प्रकार से रिलेशन निकाल सकते हैं। चाल इज इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटे समय, समय इज इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटे चाल, और दूरी इज इक्वल टू क्या होता है आपका, चाल गुणा समय। अब देखिए यहाँ पर मान लीजिए अगर कोई व्यक्ति जैसे दो घंटे का समय है और 50 किलोमीटर प्रति घंटे की Speed से अगर चलेगा तो अगर मुझे दूरी काउंट करनी है तो दूरी इज इक्वल टू क्या हो जाएगी, दो घंटे में चल रहा है और 50 किलोमीटर प्रति घंटे की Speed से चल रहा है तो दूरी हमारी क्या हो जाएगी, 100 किलोमीटर की हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप यहाँ से तीन रिलेशन निकाल पा रहे हैं, चाल इज इक्वल टू दूरी बटे समय और समय इज इक्वल टू दूरी बटे चाल और दूरी इक्वल टू चाल गुणा समय। चलिए अब हम बात करेंगे रिलेटिव Speed की, यानी कि रिलेटिव Speed क्या होती है और सापेक्ष चाल, यानी कि रिलेटिव Speed जिसको हिंदी में कहते हैं सापेक्ष चाल, रिलेटिव Speed होती क्या है।
देखिए, अगर हम बात करें रिलेटिव Speed की, यानी कि अगर हम बात करें एक गाड़ी की या फिर केवल एक सिंगल व्यक्ति की, तो उसकी रिलेटिव Speed नहीं निकाल सकते। अगर रिलेटिव Speed की बात करें तो रिलेटिव Speed हमेशा किन्हीं दो व्यक्तियों के बीच या फिर दो गाड़ियों के बीच इस प्रकार से निकलती है। जैसे कि मान लीजिए राम और श्याम, राम और श्याम दो दोस्त थे, तो अगर मुझे रिलेटिव Speed निकालनी है तो कम से कम दो Speed दे रखी हों। यानी कि अगर मुझे रिलेटिव Speed निकालनी है, यानी कि हम क्या निकाल रहे हैं, अगर बोलें रिलेटिव Speed, क्या पढ़ रहे हैं, रिलेटिव Speed, जिसको हिंदी में कहते हैं सापेक्ष चाल। क्या कहते हैं, सापेक्ष चाल। अगर मुझे रिलेटिव Speed निकालनी है तो रिलेटिव Speed निकालने के लिए आपको कम से कम दो Speed दे रखी हो। अच्छा, रिलेटिव Speed की बात करें तो ये दो कंडीशन के तहत निकलती है। कौन कौन सी कंडीशन में आप रिलेटिव Speed निकालेंगे? सबसे पहली कंडीशन, जब आप एक ही दिशा में, यानी कि समान दिशा में, जैसे कि मान लीजिए दो दोस्त अगर समान दिशा में अलग अलग Speed से जा रहे हैं, या फिर दो कारें एक ही दिशा में अगर अलग अलग Speed से जा रही हैं, तो उनके बीच की रिलेटिव Speed क्या होगी। कहने का अर्थ है कि अगर हम बात करें समान दिशा की, यानी कि समान दिशा की अगर बात करें, और दूसरी कंडीशन में हम बात करेंगे विपरीत दिशा की, विपरीत दिशा की, यानी कि पहली कंडीशन समान दिशा में, यानी कि जब दो कारें समान दिशा में चल रही हों या फिर दो गाड़ियां समान दिशा में चल रही हों, और जब दो गाड़ियां विपरीत दिशा में चल रही हों तो उनकी रिलेटिव Speed क्या होगी। मान लीजिए दो गाड़ियां हैं और उनकी एक की Speed एस वन है और दूसरी की Speed अगर एस टू है, तो अगर वो एक ही दिशा में जा रही हैं, अगर वो एक ही दिशा में जा रही हैं, जैसे मान लीजिए पहली गाड़ी अगर S one is equal to दस किलोमीटर प्रति घंटे की Speed से जा रही है और दूसरी गाड़ी S two is equal to पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे की Speed से जा रही है, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे की Speed से जा रही है, तो अब मुझे क्या निकालना है, इनकी रिलेटिव Speed निकालनी है। तो देखिए, अगर गाड़ियां एक ही दिशा में जा रही हैं तो एक ही दिशा में जाने का अर्थ है कि उनकी जो रिलेटिव Speed होगी वो क्या होगी, इन दोनों का अंतर होगा। यानी कि अगर दोनों गाड़ियां एक ही दिशा में जा रही हैं पर दोनों व्यक्ति एक ही दिशा में चल रहे हैं, तो उनकी जो रिलेटिव Speed हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, इन दोनों का अंतर हो जाएगी। यानी कि जो भी बड़ा होगा उसमें से छोटे वाले को माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर आपका अगर रिलेटिव Speed एस निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, S two minus S one, यानी कि रिलेटिव Speed हो जाएगी आपकी पंद्रह माइनस दस इक्वल टू पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। यानी कि अगर इस वाली कंडीशन के लिए आप रिलेटिव Speed निकालेंगे, जब दोनों गाड़ियां अगर समान दिशा में चल रही हो तो उस कंडीशन में रिलेटिव Speed क्या होगी, इसकी पाँच किलोमीटर प्रति घंटा होगी। चलिए बात कर लेता हूं विपरीत दिशा में, यानी कि अगर दोनों गाड़ियां विपरीत दिशा में जा रही हैं, पहली गाड़ी देखिए, पहली गाड़ी जो है वो क्या है, दस किलोमीटर प्रति घंटा की Speed से आ रही है और दूसरी गाड़ी पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की Speed से आ रही है। अभी अभी क्या था, अभी था दोनों गाड़ियां आपकी एक ही दिशा में जा रही थी। अब क्या है कि एक गाड़ी इधर से आ रही है और दूसरी गाड़ी उसके विपरीत दिशा में आ रही है, यानी कि एक दूसरे के आमने सामने से जब गाड़ियां आती हैं तो उस समय हमारी रिलेटिव Speed क्या होती है, तो विपरीत दिशा की अगर बात करें तो relative speed S is equal to हो जाता है आपका S one plus S two, यानी कि दोनों की Speed को आप क्या करिएगा, जोड़ दीजिएगा, और दोनों की Speed को जब आप जोड़ देंगे तो आपको क्या मिलेगा, रिलेटिव Speed मिलेगा। तो यहाँ पर अगर विपरीत दिशा की बात करें इस कंडीशन के लिए रिलेटिव Speed क्या हो जाएगी, 10 प्लस 15, यानी कि कितना हो जाएगा, 25 किलोमीटर प्रति घंटा। क्या हो जाएगा, 25 किलोमीटर प्रति घंटा। तो कहने का अर्थ है कि अगर रिलेटिव Speed की बात करें यानी कि सापेक्ष चाल की बात करें तो रिलेटिव Speed जो है किन्हीं भी दो गाड़ियों के बीच या दो व्यक्तियों के बीच, कहने का अर्थ है कि हमको कम से कम दो Speed दे रखी हो और हमको ये रिलेटिव Speed है इसको हम दो कंडीशन में निकाल सकते हैं, नंबर एक समान दिशा में और नंबर दो विपरीत दिशा में। अगर हम बात करें समान दिशा की तो समान दिशा में क्या होगा, जब दोनों गाड़ियां एक ही दिशा में जा रही होंगी तो उस कंडीशन में दोनों की जो Speed होगी उनका अंतर जो है वो क्या कहलाएगा, आपका रिलेटिव Speed कहलाएगा। और जब दोनों गाड़ियां एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगी तब दोनों का जोड़ यानी कि दोनों की Speed को आप जोड़ देंगे तो क्या कहलाएगा, आपका रिलेटिव Speed कहलाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की, यानी कि कन्वर्जन ऑफ Speed, यानी कि गतियों का, चालों का बदलना। जैसे कि आपको मीटर पर सेकंड में चाल दे रखी हो, आपको किलोमीटर पर सेकंड घंटे में बनाना हो, या फिर आपको किलोमीटर प्रति घंटे में दे रखा हो, आपको मीटर पर सेकंड में बनाना हो, तब आप कैसे बनाएंगे। देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि मान लीजिए conversion of speed, conversion of speed जिसको हिंदी में कहेंगे चालों का बदलना, चालों का बदलना, ठीक है। चलिए अगर कन्वर्जन ऑफ Speed की बात करूं तो कन्वर्जन ऑफ Speed में क्या होता है कि जैसे मान लीजिए अगर आपको चाल किलोमीटर प्रति घंटे में दे रखी हो और आपको इसको मीटर पर सेकंड में बनाना हो, या फिर आपको चाल मीटर पर सेकंड में दे रखी हो, आपको किलोमीटर प्रति घंटे में बनाना हो, तब आप क्या करेंगे। देखिए अगर आपको चाल किलोमीटर प्रति घंटे में दे रखी हो और आपको मीटर पर सेकंड में बनाना हो, तब आपको सिंपल क्या करना है, पाँच बटे अठारह से गुणा कर देना है। यानी कि अगर किलोमीटर प्रति घंटे में चाल दे रखी है और मीटर पर सेकंड में बनाना है तब आपको क्या करना है, पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई कर देना है। और अगर आप मीटर पर सेकंड में चाल दे रखी है और किलोमीटर प्रति घंटे में बनानी है तो उसका उल्टा कर देंगे, यानी कि अट्ठारह बटे पाँच से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। यानी कि अगर किलोमीटर प्रति घंटे में चाल दे रखी है और मीटर पर सेकंड में निकालना है तो पाँच बटे अठारह से गुणा करेंगे, और मीटर पर सेकंड में चाल है और हमको किलोमीटर प्रति घंटे में बनाना है तो अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करेंगे। अच्छा, जब किलोमीटर प्रति घंटे में चाल दे रखी है और मीटर पर सेकंड में बनाना है तब इसको पाँच बटे अठारह से गुणा क्यों करते हैं, इस चीज़ को भी समझ लीजिएगा।
देखिए अगर बात करें किलोमीटर प्रति घंटे से अगर हमको मीटर पर सेकंड में बनाना है, यानी किलोमीटर प्रति घंटे से मीटर पर सेकंड में बनाना है, तो देखिए एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है, एक किलोमीटर में आपका एक हज़ार मीटर होता है और हमको यहाँ पर मीटर में बनाना है और यहाँ पर इस घंटे को किसमें बदलना है भाई, किलोमीटर को मीटर में बदलना है तो एक किलोमीटर हम मान लेंगे मानक, यानी कि मानक क्या मान लेंगे एक किलोमीटर, और यहाँ पर मान लेंगे आपका एक घंटा। क्या मान लेंगे, एक घंटा। तो एक किलोमीटर में आपका एक हज़ार मीटर हो गया। अगर हम एक घंटे में बात करें तो सेकंड कितना होता है, एक घंटे में आपका साठ मिनट होता है और एक मिनट में साठ सेकंड होता है, यानी कि कुल आपका छत्तीस सौ सेकंड हो जाता है एक मिनट में, एक घंटे में, सॉरी एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड हो जाता है। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो दो पंजे दस और छत्तीस का हो जाएगा अट्ठारह, यानी कितना आ जाएगा पाँच बटे अट्ठारह मीटर प्रति सेकंड। क्या हो जाएगा, मीटर प्रति सेकंड। यानी कि अगर आपकी यहाँ पर एक किलोमीटर प्रति घंटे में चाल दे रखी है, अगर एक किलोमीटर प्रति घंटे में चाल दे रखी है तो उसको हम मीटर पर सेकंड में चेक करें, जब बदलेंगे तो क्या हो जाएगा आपका पाँच बटे अठारह। क्यों मल्टीप्लाई करते हैं आप समझ पाए होंगे, क्योंकि यहाँ पर क्या है वन थाउजेंड होता है, एक किलोमीटर के अंदर वन थाउजेंड मीटर होता है और छत्तीस सौ क्या होता है आपका सेकंड होता है। ठीक है, चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि बहुत से बच्चों के अंदर कंफ्यूजन होगा कि भाई हम इसको याद कैसे रखें कि जब मुझे किलोमीटर प्रति घंटे से मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो पाँच बटे अठारह से गुणा करना है, या फिर मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटे में करना है तो अठारह बटे पाँच से गुणा करना है। बच्चा मिस्टेक से हो सकता है कि किलोमीटर पर सेकंड से जब मीटर पर सेकंड में बदले तो अठारह बटे पाँच से गुणा कर दे। तो इस कंफ्यूजन को भी हम दूर कर लेते हैं। तो देखिए इस कंफ्यूजन को दूर करेंगे, आपको पता है देखिए दोनों कॉन्सेप्ट क्या है आपका, पाँच बटे अठारह है और क्या है अट्ठारह बटे पाँच है, यानी कि यानी कि आपको केवल दो चीज़ों से मल्टीप्लाई करनी है। एक बार आपको पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करनी है, एक बार आपको अठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई करनी है। एक बार देखिएगा कि जब अट्ठारह बटे पाँच का आप कैलकुलेट करेंगे तो ये मान आपका क्या आएगा, छोटा आएगा भाई, इससे तो छोटा आएगा। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो पॉइंट लगाएंगे और जब पॉइंट लगाएंगे तो यहाँ पे 50 हो जाएगा, तो अट्ठारह दूनी छत्तीस, यानी कि ये मान आपका पॉइंट टू के समथिंग आएगा। कितना आएगा, पॉइंट टू के समथिंग आएगा, यानी कि तीन पॉइंट टू के समथिंग, यानी कि पॉइंट थ्री से भी कम आएगा। अगर हम बात करें इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, यानी कि ये तीन से ऊपर आएगा। तो कहने का अर्थ है कि पाँच बटे अट्ठारह जो मान है वो आपका अट्ठारह बटे पाँच से क्या होगा, छोटा होगा। ये वाला मान आपका बहुत ही छोटा होगा। अब देखिए यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, किलोमीटर प्रति सेक किलोमीटर प्रति घंटे से आप कहाँ जा रहे हैं, मीटर प्रति सेकंड में जा रहे हैं, यानी कि बड़े मान से आप छोटे मान में जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं, बड़े मान को आपको छोटे मान में परिवर्तित करना है। जब आपको किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में परिवर्तित करना है, यानी कि बड़े मान को छोटे मान में परिवर्तित करना है, तब आपको किससे मल्टीप्लाई करनी है, छोटे वाले मान से मल्टीप्लाई करनी है। यानी कि जब आपको बड़ी राशि से छोटी राशि में जाना है तब आपको क्या करना है, छोटी राशि से मल्टीप्लाई करनी है। और यहाँ पर क्या है, आप मीटर पर सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटे में जा रहे हैं, यानी कि आप छोटी राशि से बड़ी राशि में जा रहे हैं। और जब छोटी राशि से बड़ी राशि में आप जाएंगे तो आप क्या करेंगे, अट्ठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि अब कोई स्टूडेंट भूल नहीं पाएगा कि मुझे किलोमीटर प्रति घंटे से मीटर पर सेकंड में जाना है तो पाँच बटे अठारह से गुणा करनी है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, बड़ी राशि से छोटी राशि में कन्वर्जन हो रहा है, और जब बड़ी राशि से छोटी राशि में कन्वर्जन हो रहा है तो छोटे मान से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये था आपका कन्वर्जन ऑफ Speed. चलिए अब हम बात करेंगे कि रेशियो की, यानी कि कुछ मतलब ऐसे तीन कॉन्सेप्ट हैं जहां पर आप रेशियो मेथड, यानी कि सबसे सीखेंगे रेशियो मेथड क्या होता है Speed time and distance के अंदर। सीखेंगे कि रेशियो मेथड होता क्या है Speed time and distance के अंदर। तो यहाँ पर आपको कुल तीन कॉन्सेप्ट बताऊंगा रेशियो मेथड के अंदर कि सबसे पहली बार जब time को फिक्स कर दिया जाए तब Speed और distance के बीच रेशियो क्या होगा, distance को फिक्स कर दिया जाए तो Speed एंड time के बीच का रेशियो क्या होगा, और Speed को फिक्स कर दिया जाए तो distance एंड time के बीच का रेशियो क्या होगा। ठीक है, यहाँ पर तीन कॉन्सेप्ट आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे कि ratio method in speed time and distance. Ratio method in speed time and distance, ratio method in speed time and distance. तो देखिए इसमें सबसे पहले कॉन्सेप्ट की अगर हम बात करें, सबसे पहले कॉन्सेप्ट की अगर हम बात करें तो सबसे पहले कॉन्सेप्ट में हम क्या फिक्स करेंगे, distance. यानी कि if distance is equal, if distance is equal then relation between, relation between speed and time, speed and time. देखिए इन चीज़ों को जब आप सीख लेंगे, रेशियो मेथड को आप सीख लेंगे तो आपको बहुत सारे फार्मूले याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आप सारे क्वेश्चंस इस मेथड से कर सकते हैं, रेशियो मेथड से कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम आपको तीन तीन कॉन्सेप्ट के तहत बताएंगे कि एक बार Speed को हमने, जब distance को हमने फिक्स किया है तो distance को फिक्स करने पर क्या होगा। देखिए मान लीजिए दो कारें हैं या फिर मान लीजिए दो व्यक्ति हैं जिनके लिए आपका अगर distance d यानी कि हमने फिक्स कर दिया है, यानी कि दोनों के लिए distance क्या है हमारा d है, और पहले व्यक्ति के लिए यानी ए के लिए हमारा मान लीजिए Speed जो है वो s1 है और time क्या है t1 है। अगर distance हमारा d है और ए की हम बात करें उसके लिए Speed s1 है और time हमारा क्या है t1 है। अगर हम बी की बात करें उसके लिए हम s2 मान लेंगे और time क्या मान लेंगे t2 मान लेंगे। यानी कि यहाँ पर distance क्या है दोनों के लिए फिक्स है। अब दोनों के लिए अगर distance फिक्स है तो यहाँ से हम दोनों के लिए Speed निकाल सकते हैं। जब दोनों के लिए Speed निकालेंगे यानी कि चाल बराबर क्या होता है दूरी बटे समय, चाल बराबर क्या होता है दूरी बटे समय। तो पहले के लिए S one is equal to हो जाएगा आपका d upon T one और अगर आप दूसरे के लिए निकालेंगे तो दूसरे के लिए क्या हो जाएगा, S two is equal to D upon T two. यानी कि यहाँ पर डी जो है दोनों के लिए समान है, क्योंकि हमने बोला है कि distance is equal then relation between speed and time. तो डी जो है वो दोनों के लिए इक्वल है और पहले के लिए speed एस वन है और time टी वन है, दूसरे के लिए speed एस टू है और time क्या है टी टू है। अब यहाँ से आपको क्या निकालना है, speed और time में रिलेशन निकालना है। तो S one upon S two जब आप करेंगे तो S one upon S two यानी कि डी अपॉन टी वन बटे डी अपॉन टी टू, यानी कि डी से डी क्या हो जाएगा आपका, कैंसिल हो जाएगा। जब डी से डी कैंसिल हो जाएगा तो टी टू आपका ऊपर पहुंच जाएगा और टी वन आपका कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। यानी कि यहाँ पर ये जो टी टू है वो आपका ऊपर चला जाएगा और टी वन नीचे आ जाएगा। तो इसका अर्थ है S one upon S two is equal to क्या हो जाएगा आपका T two upon T one. S one is equal to S one upon S two is equal to T two upon T one. यानी कि यहाँ पर कहने का अर्थ है कि अगर distance समान है, अगर distance समान है तो speed का रेशियो जो है वो time के रेशियो का उल्टा होता है, या फिर time का रेशियो speed के रेशियो का उल्टा है। यानी कहने का अर्थ है अगर आपको क्वेश्चन के अंदर speed का रेशियो दे रखा हो और distance उसमें समान हो तो time का रेशियो आपका क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। यानी कह सकते हैं कि अगर distance समान है तो distance समान होने पर अगर speed कम होगी तो time क्या लगेगा, ज़्यादा लगेगा, और अगर speed ज़्यादा होगी तो time क्या लगेगा, कम लगेगा। आप समझ पा रहे हैं। जैसे मान लीजिए 50 किलोमीटर की दूरी है, 50 किलोमीटर की दूरी है, यानी कि दूरी को हमने फिक्स कर दिया, distance को हमने फिक्स कर दिया, तो अगर पहले व्यक्ति के लिए मान लीजिए चाल जो है वो 50 किलोमीटर प्रति घंटे की है और दूसरे व्यक्ति के लिए 25 किलोमीटर प्रति घंटे की है, यानी कि अब आप समझ पाएंगे कि जिसकी चाल 50 किलोमीटर प्रति घंटे के लिए उसके लिए समय क्या लगेगा, एक घंटे का लगेगा, और जिसके लिए जो हमारी चाल 25 किलोमीटर प्रति घंटे की है तो उसके लिए time कितना लगेगा, दो घंटे का लगेगा। तो कहने का अर्थ है कि जिसकी चाल ज़्यादा होगी उसके लिए समय कम लगेगा और जिसकी चाल कम होगी उसके लिए समय क्या लगेगा, ज़्यादा लगेगा। तो कह सकते हैं कि जब आपकी distance जो है वो समान होगी तो उस कंडीशन में आपका S one upon S two is equal to क्या होगा, T two upon T one. यानी कि distance समान होने पर चालों का रेशियो जो है वो समय के रेशियो का क्या हो जाता है, उल्टा हो जाता है। देखिए एक छोटे से क्वेश्चन की हम बात करते हैं। यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन हम ले लेते हैं कि if A and B, A और बी की speed का रेशियो हमको दे रखा है। भाई एक छोटा सा क्वेश्चन लेंगे जिसमें हमको ए और बी की speed का रेशियो दे रखा है। speed का रेशियो हमको क्या दे रखा है, तीन अनुपात पाँच, यानी कि speed का रेशियो हमको दे रखा है तीन अनुपात पाँच। और देखिए हमसे क्या पूछा गया है, हमसे कहा गया है कि to cover, to cover a certain distance, certain distance A in thirty second, A in thirty second. यानी कि क्वेश्चन में आपसे क्या कहा जाता है, क्वेश्चन में आपसे कहा जाता है कि अगर ए बी का Speed का रेशियो अगर तीन अनुपात पाँच है, तब अगर ए जो है उस दूरी को कवर करने में 30 सेकंड का समय लेता है तो बी जो है वो उसको कवर करने में कितना समय लेगा। आपसे पूछा गया है कि ए और बी की Speed का रेशियो अगर तीन अनुपात पाँच है और ए जो है वो उस दूरी को, यानी कि यहाँ पर distance क्या है, फिक्स है, एक सर्टेन distance को कवर करने में, यानी कि निश्चित दूरी को कवर करने में 30 सेकंड का समय लेता है ए, तो बी कितना समय लेगा। तो देखिए यहाँ पर क्या दे रखा है, ए और बी का रेशियो हमको दे रखा है तीन अनुपात पाँच। क्या दे रखा है, तीन अनुपात पाँच। और तीन अनुपात पाँच जो है वो रेशियो क्या है, Speed का रेशियो है। तीन अनुपात पाँच क्या है, Speed का रेशियो है। अगर Speed का रेशियो है और distance आपकी सेम है तब आपको बताए थे कि time का रेशियो क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। यानी कि अगर time के रेशियो की बात करेंगे तो time का रेशियो इनका क्या हो जाएगा, पाँच अनुपात तीन। अगर time के रेशियो की बात करेंगे तो time का रेशियो क्या हो जाएगा, पाँच अनुपात तीन। अब पाँच अनुपात तीन time का रेशियो हो गया और ए जो है वो कितना समय लेता है, थर्टी सेकेंड लेता है। अब देखिए यहाँ पर ए कितना समय ले रहा है, यानी कि रेशियो में ए का मान कितना दे रखा है, पाँच दे रखा है। यानी कि रेशियो में ए का मान पाँच दे रखा है और थर्टी सेकेंड लेता है, यानी कि अगर एक रेशियो का मान निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। जब एक रेशियो का मान छः हो जाएगा तब आप समझ पा रहे होंगे कि बी का रेशियो कितना है, तीन का रेशियो है, तो तीन रेशियो का मान क्या हो जाएगा, अट्ठारह सेकेंड। यानी कि बी को उसी distance को कवर करने में कितना समय लगेगा, अट्ठारह सेकेंड का समय लगेगा। तो इस क्वेश्चन को आप समझ पाए होंगे कि ए और बी के Speed का रेशियो दे रखा है तीन अनुपात पाँच और आपसे पूछा गया है कि बी जो है उसको कवर करने में कितना समय लेगा जब ए एक निश्चित दूरी को कवर करने में 30 सेकंड का समय लेता है। अब देखिए अगर ए और बी की Speed का रेशियो हमको दे रखा है तीन अनुपात पाँच, तो अभी आपको बताए थे कि अगर distance आपकी फिक्स है यानी कि निश्चित है तो उस समय time का रेशियो जो है वो Speed के रेशियो का क्या हो जाता है, उल्टा हो जाता है। जब time का रेशियो Speed के रेशियो का उल्टा हो जाएगा तो ए का मान क्या है, यहाँ पर पाँच दे रखा है और यहाँ पर थर्टी दे रखा है, यानी कि रेशियो में पाँच है तो एक रेशियो का मान छः हो जाएगा और तीन रेशियो का मान यानी कि बी का मान क्या हो जाएगा, अट्ठारह सेकंड। तो बी को उसी distance को कवर करने में कितना समय लगेगा, अट्ठारह सेकंड का समय लगेगा। तो इसीलिए कहते हैं कि अगर आप रेशियो मेथड को सीख लेंगे, अच्छे से एक बार बार इसको एक्सप्लेन करके सीख लेंगे तो आपको क्वेश्चंस करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। अब देखिए अगली बात करते हैं दूसरे कॉन्सेप्ट की। देखिए आप समझ पाए होंगे कि अभी हम जो आपको फार्मूला बताए थे उसमें क्या था आपका S one upon S two is equal to आपका था T two upon T one. यानी कि एक बार और समझ लीजिएगा कि अगर जैसे ए और बी का रेशियो दे रखा है आपको तीन अनुपात दो का और ये रेशियो अगर आपका Speed का है तो उन्हीं के लिए यानी कि जो दोनों कारें हैं या फिर कोई भी व्यक्ति हैं तो उनके लिए अगर आप time का रेशियो निकालेंगे तो time का रेशियो आपका क्या हो जाएगा, तीन अनुपात दो का हो जाएगा, यानी कि उल्टा हो जाएगा। अगर आपका ए बी रेशियो Speed का है तो बी रेशियो ए जो है वो क्या हो जाएगा, आपका time का रेशियो हो जाएगा। यानी कि उसी कॉन्सेप्ट पर आधारित हमको दोबारा बताएं कि एस वन और S two is equal to T two upon T one है, तो अगर आपका एस का रेशियो ए अनुपात बी है तो टी का रेशियो क्या हो जाएगा, बी अनुपात ए।
चलिए अगले कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। अभी हमने क्या किया था, distance को इक्वल किया था। अब हम बात करेंगे अगर time इक्वल हो। देखिए समझिए, if time is equal, if time is equal then relation between, relation between speed and distance, speed and distance, यानी कहने का अर्थ है अगर आपका time इक्वल है तो उस समय रिलेशन speed और distance के बीच क्या होगा, यानी कि चाल और दूरी के बीच क्या होगा। अब देखिए वही अगर हमने दो पार्टिकल ले लिया, यानी कि दो चीज़ें ले ली, एक ए ले लिया और एक बी ले लिया। अब देखिए क्या कहा जा रहा है, time इज इक्वल, यानी कि time जो है वो दोनों के लिए समान है, यानी कि जो time ए के लिए है वही time आपका क्या है, बी के लिए है। Time is equal, time क्या है, दोनों के लिए समान है। अगर आपका time समान है उसके बाद speed and distance में रिलेशन पूछा गया है, तो मान लीजिए ए के लिए speed एस वन है और बी के लिए एस टू है, तथा distance की बात करूं तो ए के लिए distance डी वन है और बी के लिए क्या है, डी टू है। अब हमें रिलेशन निकालना है, तो देखिए सबसे पहले निकालेंगे एस वन, और S one is equal to क्या हो जाएगा आपका दूरी बटे चाल, यानी कि D one upon D two, sorry D one upon T one, D one upon T one. और अगर मैं एस टू निकालूंगा तो S two is equal to क्या हो जाएगा आपका D two upon T two, यानी ये भी हो जाएगा आपका दूरी बटे समय, चाल बराबर दूरी बटे समय से निकाल लेंगे। अब मुझे रिलेशन निकालना है तो S one upon S two निकालूंगा तो S one upon S two is equal to हो जाएगा आपका, सॉरी यहाँ पर देखिए टी क्या है, दोनों के लिए समान है, तो यहाँ पर टी वन और टी टू नहीं होगा, क्योंकि अब मैं क्या बोला था कि time इज इक्वल, क्या था, time इज इक्वल, यानी कि time क्या है, दोनों के लिए समान है। तो डी वन अपॉन क्या हो जाएगा T and D two upon क्या हो जाएगा टी, तो टी से टी आपका कैंसिल हो जाएगा। तो अगर आप S one upon S two is equal to निकालेंगे तो डी वन अपॉन क्या हो जाएगा D two, D one upon D two हो जाएगा। कहने का अर्थ है कि अगर आपका time इक्वल है तो जिसकी speed ज़्यादा होगी वो ज़्यादा दूरी तय करेगा और जिसकी speed कम होगी वो कम दूरी तय करेगा। यानी कि सिंपल भाषा में कह सकते हैं कि अगर आपका time इक्वल है तो उस कंडीशन में जो speed का रेशियो होगा वही आपका क्या होगा, दूरी का भी रेशियो होगा। जैसे मान लो अगर speed का रेशियो आपका ए अनुपात बी है तो उस कंडीशन में आपका जो दूरी होगी उसका रेशियो भी क्या हो जाएगा, ए अनुपात बी हो जाएगा। जो आपका speed का रेशियो होगा वही आपका distance का रेशियो भी हो जाएगा। यानी कह सकते हैं भाई सिंपल सी बात है, अगर मान लीजिए time समान है, जैसे एक घंटा अगर हमको दे दिया जाता है, अगर हमको एक घंटा दे दिया जाता है और किसी व्यक्ति की चाल अगर 50 किलोमीटर प्रति घंटे की है तो वो क्या करेगा, एक घंटे में 50 किलोमीटर चलेगा, और किसी व्यक्ति की चाल 40 किलोमीटर प्रति घंटे की है तो कितना चलेगा, 40 किलोमीटर चलेगा। यानी कि time तो समान है, तो जिसकी जितनी ज़्यादा speed होगी वो उतनी ज़्यादा दूरी क्या तय करेगा और जिसकी जितनी speed कम होगी वो उतनी दूरी कम तय करेगा। इसीलिए रिलेशन की अगर बात करें तो S one upon S two is equal to क्या हो जाएगा, D one upon D two. चलिए अब हम बात करेंगे एक छोटे से सिंपल क्वेश्चन की अगर हम बात कर लें तो देखिए क्वेश्चन में हमसे क्या कहा जाता है कि रेशियो ऑफ Speed, यानी कि इसमें भी आपको क्या दे रखा है, रेशियो ऑफ Speed, यानी कि रेशियो ऑफ Speed आपको दे रखा है तीन अनुपात पाँच। यानी कि हम आपको क्या कर रहे हैं, जो भी आपको मेथड बता रहे हैं उसमें मतलब जो भी कॉन्सेप्ट बता रहे हैं उसमें एक सिंपल सा क्वेश्चन भी आपको करके दिखा दे रहे हैं कि इसका यूज कैसे होता है। तो देखिए क्या है, रेशियो ऑफ Speed ए अनुपात बी इज इक्वल टू आपको तीन अनुपात पाँच नहीं बल्कि पाँच अनुपात छः दे रखा है। क्या दे रखा है, पाँच अनुपात छः। इसके आगे क्वेश्चन में कहा जाता है कि A cover तीन सौ metre in a certain time, यानी कि ए जो है A cover 300 metre distance distance in a certain time, certain time, यानी कि ए जो है अगर Speed का रेशियो पाँच अनुपात छः का है और आपसे कहा जाता है कि ए जो है वो 300 मीटर की दूरी को एक निश्चित समय में तय करता है, तब बी जो है वो कितनी दूरी तय करेगा, आपको ये निकालना है। देखिए यहाँ पर क्या है, सर्टेन time यानी कि निश्चित दूरी, और हम आपको बताए थे कि अगर आपकी दूरी निश्चित है तो उस कंडीशन में क्या होगा, S one upon S two is equal to D one upon D two, यानी कि जो आपका Speed का रेशियो दे रखा होगा, Speed का रेशियो क्या है, पाँच अनुपात छः का है, जो Speed का रेशियो होगा वही आपका क्या होगा, distance का रेशियो होगा। अगर Speed का रेशियो पाँच अनुपात छः है तो distance का भी रेशियो क्या हो जाएगा, पाँच अनुपात छः हो जाएगा। अगर distance का रेशियो पाँच अनुपात छः है और क्वेश्चन में आपसे कहा जाता है कि ए कवर 300 मीटर distance, यानी कि ए जो है वो 300 मीटर distance को कवर करता है, तो ए का मान यहाँ पर कितना दे रखा है distance में, देखिए पाँच मान दे रखा है, यानी कि ए का रेशियो में अगर मान की बात करें तो पाँच दे रखा है और वैसे कितना है, 300 मीटर है। तो अगर पाँच रेशियो का मान आपका 300 मीटर है तो एक रेशियो का मान आपका कितना हो जाएगा, 60 मीटर। एक रेशियो का मान कितना हो जाएगा, 60 मीटर। अगर एक रेशियो का मान 60 मीटर है तो बी का कितना रेशियो है, बी कितना है, 6 रेशियो है, तो बी का मान क्या हो जाएगा, 360 मीटर। यानी कि बी जो है वो उसी समय में सर्टेन time में कितनी दूरी तय करेगा, 360 मीटर की दूरी तय करेगा। चलिए अब हम बात करें एक नए कॉन्सेप्ट की, यानी कि यहाँ पर अभी हमने क्या किया था, अभी हम distance, हाँ distance को फिक्स कर चुके हैं और time को फिक्स कर चुके हैं। अब हम फिक्स करेंगे Speed को, यानी कि अगर चाल अगर हमारी निश्चित हो जाए तब आपका time और distance के बीच रेशियो क्या होता है वो चीज़ देखेंगे। देखिए देखिए अगर हम बात करें if speed is equal, speed is equal then relation between, relation between, if speed is equal then relation between distance and time, distance and time, यानी कि अगर Speed समान हो जाए तो distance और time में रिलेशन क्या होगा। देखिए अगर बात करें ए और बी, यानी कि ए और बी हमने दो गाड़ियां ले ली, ए के लिए मुझे क्या करना है, Speed को इक्वल कर देना, यानी कि Speed दोनों के लिए क्या है, एस है। और अगर time की बात करें तो ए के लिए हमने टी वन मान लिया और बी के लिए टी टू मान लिया, और distance की बात करें तो इसके लिए डी वन मान लिया और इसके लिए क्या मान लिया, डी टू मान लिया। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं कि सबसे पहले ए के लिए अगर हम Speed निकालेंगे तो Speed इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका D one upon T one, क्योंकि फार्मूला क्या होता है, फार्मूला आपका होता है सम, चाल बराबर दूरी बटे समय, यानी कि D one upon T one. और अगर इसके लिए हम Speed निकालेंगे सेकंड वाले यानी कि बी के लिए निकालेंगे तो एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका D two upon T two, D two upon T two. अब यहाँ से मुझे क्या निकालना है, मुझे distance और time में रिलेशन निकालना है, तो मैं इन दोनों को एक दूसरे के नीचे कर दूंगा तो S is equal to S हो जाएगा, यानी कि एस अपॉन एस करेंगे बराबर D one upon T one बटे D two upon T two, D two upon T two. देखिए एस से एस कैंसिल हो जाएगा तो वन इज इक्वल टू हो जाएगा, वन इज इक्वल टू हो जाएगा, और इस वाले को आप इधर ले आएंगे मल्टीप्लाई में, जब इस वाले को इधर मल्टीप्लाई में ले आएंगे तो डी टू अपॉन क्या हो जाएगा T two is equal to D one upon T one, D one upon T. अब देखिए इस वाले को इधर ले जाएंगे, इस वाले टर्म को इधर लाएंगे तो आपका क्या हो जाएगा T one upon T two is equal to क्या हो जाएगा आपका D one upon D two, T one upon T two is equal to D one upon D two. यानी कि कह सकते हैं हम कि अगर आपका चाल फिक्स है, यानी कि अगर मान लीजिए ए और बी है तो दोनों के लिए अगर चाल मान लीजिए 50 किलोमीटर प्रति घंटा कर दिया जाएगा, तब आप भी समझ पा रहे होंगे कि अगर हमें समय कम दिया जाएगा तो हम कम दूरी तय करेंगे, समय ज़्यादा दिया जाएगा तो हम ज़्यादा दूरी तय करेंगे। यानी कि अगर हमने समय आपको एक घंटा दे दिया तब आप केवल 50 किलोमीटर की दूरी तय की पा-, कर पाएंगे, और अगर हमने समय दो घंटा दे दिया तब आप 100 किलोमीटर की दूरी तय कर पाएंगे। यानी कि कह सकते हैं कि अगर आपका Speed फिक्स हो जाएगा तो उस कंडीशन में आपका distance और time के बीच का रिलेशन क्या हो जाएगा, ए अनुपात अगर T one upon T two equal to D one upon D two, यानी कि अगर कह सकते हैं कि Speed फिक्स है और time के बीच का रेशियो अगर आपका ए अनुपात बी है तो उस कंडीशन में आपका इस distance के बीच का रेशियो भी क्या होगा, ए अनुपात बी होगा, यानी कि रेशियो जो है वो आपके क्या होंगे, समान होंगे। तो देखिए साथियों, आज हमने सीखा था कि बहुत सारे इससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट होते हैं, यानी कि रेशियो मेथड के अंदर जो आपके तीन कॉन्सेप्ट होते हैं, यानी कि time को फिक्स कर दिया जाए, Speed को फिक्स कर दिया जाए, distance को फिक्स कर दिया जाए, तो रिलेशन क्या होते हैं, रेशियो पे क्या इफेक्ट पड़ता है, वो सारी चीज़ें हमने सीखी। कन्वर्जन ऑफ Speed को सीखा, रिलेटिव Speed को सीखा, और इससे बहुत सारी चीज़ें जैसे कि Speed कहाँ से आती है, distance कहाँ से आती है, सारी चीज़ें होती क्या हैं, वो हमने सारी चीज़ें आज सीख ली। और अब हम आगे की क्लास में इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस बनते हैं उन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और धीरे-धीरे क्वेश्चंस को लेवल भी बढ़ाते चलेंगे। देखिए साथियों, हमको ये सारी चीज़ें जानना इसलिए ज़रूरी था। देखिए पहली चीज़ मैं बार-बार कहता हूँ कि कोई भी चैप्टर आप पढ़ें तो सबसे पहले उसके रिकॉर्डिंग जितनी भी सारी, सारी चीज़ें आपके कॉन्सेप्ट बनते हैं सबसे पहले आप उनको जानिए। और देखिए अगर आप चाल, समय, दूरी यानी कि Speed, time और distance को आप सीख लेते हैं तो इसके रिकॉर्डिंग आपके दो चैप्टर और हैं, यानी कि रेलगाड़ी से संबंधित प्रश्न और आपके नाव एंड धारा से संबंधित प्रश्न, वो चैप्टर भी आपके अच्छे से क्लियर हो पाएंगे जब आप इस चैप्टर को अच्छे से क्लियर करेंगे।
तो इसीलिए हमने सबसे पहले क्या किया, आज की क्लास के अंदर आपको इससे रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट थे वो सारे कॉन्सेप्ट आज बता दिए। और कल से हम, यानी कि कल की क्लास होगी जो सेकंड क्लास होगी, उसमें हम बहुत अच्छे से सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और कैसे इन मेथड्स को लगाते हैं, कैसे फार्मूले से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, कैसे ट्रिक से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और किस प्रकार से रेशियो मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, वो सारी चीज़ें हम एक्सप्लेन करेंगे। तो साथियों, सबसे पहली चीज़ आप आज की क्लास को देखिए और उसके बाद आगे आने वाली क्लासेस हैं उनको भी कंप्लीट कीजिएगा, तब आप निश्चित तौर पर जो आगे के दो चैप्टर हैं उनको भी अच्छे से क्लियर कर पाएंगे। और अगर आप हमारे साथ बने रहेंगे तीनों चैप्टर के अंदर, तब आप देखेंगे कि जब ये तीनों चैप्टर आपके कंप्लीट होंगे तो उसके बाद इन चैप्टर से बनने वाला कोई भी क्वेश्चन जो आपके गवर्नमेंट एग्जाम में, चाहे एसएससी का एग्जाम हो या रेलवे का एग्जाम हो या फिर कोई भी स्टेट लेवल का एग्जाम हो, वहाँ पर आपसे पूछा जाएगा तो आप क्वेश्चन को बगैर बनाए नहीं आएंगे, यानी कि क्वेश्चन को छोड़ के आप नहीं आएंगे। तो साथियों, आपको अगर क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए साथियों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, best of luck.